नोएडा के सेक्टर तिरानवे ए में मौजूद real estate company supertech emerald के Twin Towers को 28 अगस्त 2022 को ज़मींदोज कर दिया गया। दोनों टावर्स को गिराने में 3500 किलो से ज़्यादा बारूद का इस्तेमाल हुआ और सिर्फ 9 सेकंड्स में पूरी इमारत अपनी ही जगह पर गिर गई। इन दोनों गगनचुंबी इमारतों को क्यों ढाया गया, किस तकनीक का इस्तेमाल किया गया, पहले इस तरह के डेमोलिशंस कितना सफल रहे हैं, आज हम इन्हीं सब सवालों के जवाब तलाशेंगे। दिग्गज real estate company supertech emerald ने नोएडा की अपनी रेजिडेंशियल सोसाइटी में हजार फ्लैट्स वाले 40 मंजिला दो Twin Towers बनाए थे। निर्माण में अनियमितता बरते जाने की खबर सामने आई। जांच हुई तो दोनों टावर्स का कंस्ट्रक्शन मानकों के मुताबिक नहीं मिला, जिसके बाद साल 2014 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने टावर्स को गिराने का आदेश दे दिया। हाईकोर्ट ने इस ऑर्डर को नोएडा अथॉरिटी और सुपरटेक दोनों ने सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया था। इस दौरान तमाम जांचें हुई, सरकारी अधिकारियों की मिली भगत की बात भी सामने आई, जिन पर कार्रवाई भी हुई। सोसाइटी बनाने के लिए ग्रीन बेल्ट की जमीन पर अवैध कब्जे का खुलासा भी हुआ। इसके बाद बीते साल माने 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखते हुए Twin Towers को गिराने का अंतिम आदेश जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि दोनों टावर्स गिराए जाएंगे, फ्लैट मालिकों को उनका पैसा वापस दिया जाएगा और सुपरटेक कंपनी टावर्स के गिराने में आने वाले खर्च को खुद उठाएगी। कुछ साल पहले तक ऐसी ऊंची इमारतों को गिराने के लिए ऊंची जेसीबी जैसी मशीन्स का इस्तेमाल होता था और टॉप फ्लोर से नीचे तक एक एक मंजिल को तोड़ा जाता था। साल 2010-11 में न्यूजीलैंड में आए भूकंप के बाद क्षतिग्रस्त हुई ऊंची इमारतों को तोड़ने के लिए इंग्लैंड से लाई गई 200 फीट से भी ज्यादा ऊंची इन्हीं मशीन्स का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन इस तकनीक में वक्त तो लगता ही था, साथ ही खतरे का भी काम था। इसके अलावा साल 2008 में जापानी कंस्ट्रक्शन कंपनी कजीमा एक तकनीक लेकर आई। इसमें कंप्यूटर ऑपरेटेड एक हाइड्रोलिक सिस्टम का इस्तेमाल होता था, जिसकी मदद से इमारत के निचले हिस्से से एक एक करके फ्लोर्स को ढाया जाता था। एक के बाद एक बिल्डिंग का हर फ्लोर नीचे धंसता जाता था। ये तकनीक भी काफी वक्त लेती थी। इसके बाद ऊंची इमारतों को ढाए जाने के लिए विस्फोटकों का इस्तेमाल किया जाने लगा। ये तरीका एक्सप्लोजन यानी विस्फोट से थोड़ा अलग है। इसे नाम दिया गया है Implosion. नोएडा के Twin Towers को ढहाने के लिए इसी तकनीक का इस्तेमाल किया गया। पहले हम इसे समझ लेते हैं। Implosion अंग्रेजी के इम्प्लोड वर्ड से बना है। शाब्दिक अर्थ होता है प्रत्यारोपण। एक्सप्लोजन के उदाहरण से समझते हैं। एक्सप्लोड यानी बाहर की ओर विस्फोट होना। विस्फोट होने के बाद चीजें बाहर की ओर फैलती हैं। Implosion का अर्थ है एकदम उल्टा, चीजें अंदर की ओर आती हैं।
इमारतों को गिराने का काम करने वाली कंपनियों के लिहाज से इसके मायने काफ़ी अलग हैं। ये ऊंची इमारतों को नियंत्रित विस्फोट के जरिए गिराने की प्रक्रिया है। मोटा माटी समझिए तो इस पूरी प्रक्रिया में दो तीन काम होते हैं। एक कि महीनों में इसमें तोड़ फोड़ और बाकी तैयारी की जाती है। दूसरा, बिल्डिंग में सैकड़ों और कई बार हजारों तक छेद किए जाते हैं जिनमें विस्फोटक फिट किए जाते हैं। और तीसरा काम होता है सेकंड्स के अंतराल पर डेटोनेटर्स की मदद से धमाके करना। इस पूरी प्रक्रिया में शुरुआती तोड़फोड़ इस हिसाब से की जाती है कि बिल्डिंग का वजन कम हो जाए। हर धमाके के साथ इमारत के हिस्से वर्टिकली, मत वर्टिकली ऐसे नीचे धसे और मलबा इमारत के एरिया से बाहर ना गिरे। सुपरटेक के Twin Towers को गिराने का जिम्मा लेने वाली कंपनी एडिफिस के पार्टनर उत्कर्ष मेहता से हमने उनकी तैयारियों पर इस साल मार्च महीने में बात की थी। उत्कर्ष ने जो हमें बताया था आपके साथ साझा कर देते हैं। उत्कर्ष ने कहा था अभी अंदरूनी दीवारें तोड़ी जा रही हैं, इसके बाद बाहरी दीवारें तोड़ी जाएंगी। पूरी इमारत में करीब सात हजार छेद किए जाएंगे। सभी कॉलम्स को तारों और जियो टेक्सटाइल फ्लैट्स से रैप किया जाएगा। ब्लास्ट के बाद उड़ने वाली डस्ट को रोकने के लिए हर फ्लोर को बाहर से कवर किया जाएगा। आठ मई तक एक्सप्लोजिव्स आ जाएंगे जिन्हें फिट करने में बारह दिन का समय लगेगा और आखिर में सभी सॉफ्ट ट्यूब्स को इंटरकनेक्ट करके ब्लास्ट कर दिया जाएगा। इस पर उत्कर्ष ने हमें बताया था कि वो सॉफ्ट ट्यूब्स का इस्तेमाल करते हैं। ये प्लास्टिक की ट्यूब्स होती हैं जिनमें बारूद भरा जाता है। ये बारूद पाउडर फॉर्म में भी हो सकता है और इमल्शन के फॉर्म में भी। Twin Towers में ब्लास्ट के लिए पाउडर एक्सप्लोजिव का इस्तेमाल किया जा रहा था। मात्रा कितनी होगी इस पर उत्कर्ष ने कहा था ब्लास्ट की पूरी डिजाइन साउथ अफ्रीका की ब्लास्ट कंपनी जेट अबॉलिशन ने तैयार की है। उन्हीं की निगरानी में हम इस महीने या अगले महीने ट्रायल ब्लास्ट करेंगे, जिसके बाद साउथ अफ्रीकी इंजीनियर्स तय करेंगे कि उन्हें हर सॉफ्ट ट्यूब में कितने ग्राम बारूद का इस्तेमाल करना है। कुल मिलाकर करीब चार हजार किलोग्राम विस्फोटक की जरूरत पड़ेगी। Implosion technique का इस्तेमाल ऊंची इमारतों के अलावा इंडस्ट्रीज की चिमनीज, सुरंगों और पुलों को ढहाने के लिए भी किया जाता है। कंट्रोल डिमोलिशन की इस तकनीक के दो फायदे हैं। एक कि ऊंची से ऊंची इमारत की पूरी तरह जमींदोज होने में सिर्फ आठ से दस सेकंड का वक्त लगता है। दूसरा कि इसे दूसरी पुरानी तकनीकों से ज्यादा सुरक्षित माना जाता है। एनडीटी टेस्ट। Implosion technology से इमारतों को ढहाने से पहले दो टेस्ट किए जाते हैं। पहला होता है नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग, एनडीटी। इस टेस्ट में बिना कोई तोड़फोड़ किए इमारत के बारे में कई चीजें, इंपॉर्टेंट चीजें पता की जाती हैं, मसलन उसकी मजबूती, इस्तेमाल किया गया बिल्डिंग मटेरियल, पिलर्स वगैरह के जॉइंट्स की लोकेशन वगैरह। साथ ही इस टेस्ट से ये भी पता चलता है कि डिमोलिशन के लिए कितने फोर्स की जरूरत पड़ेगी। और दूसरा टेस्ट होता है जीपीआर यानी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार टेस्ट। इसे एक तरह से बिल्डिंग का एक एक्सरे स्कैन आप मान लीजिए। बिल्डिंग के अंदर बिछी पाइपलाइन, बिजली के तार और वाटर टैंक्स वगैरह की सटीक लोकेशन इसी टेस्ट से पता चलती है। Twin Towers की बात करें तो एडिफिस ने ब्लास्ट का पूरा एक्शन प्लान तैयार किया था, जिसके मुताबिक टावर्स में अलग अलग 10 फ्लोर्स पर एक्सप्लोजिव चार्जेस लगाए जाने थे। धमाके के वक्त वाइब्रेशन कम करने के लिए भी बंदोबस्त किए गए थे। इस वक्त सिर्फ पांच लोग बिल्डिंग के आसपास होंगे। पूरे वक्त आसपास की सोसाइटीज और पार्श्वनाथ प्लाजा से लोगों को पांच घंटे के लिए इवैक्यूएट किया गया था। आसपास की सड़कों पर भी किसी को आवाजाही की इजाजत नहीं थी। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान सुपरविजन के लिए 10 विदेशी इंजीनियर्स बुलाए गए थे, जिनमें से दो धमाके के वक्त बिल्डिंग कैंपस के आसपास ही थे। पूरी प्रक्रिया की निगरानी का जिम्मा रुड़की के central building research institute CBRI को सौंपा गया था, जबकि अगले दो महीनों में मलबा हटाने का काम नोएडा अथॉरिटी और एडिफिस इंजीनियरिंग मिलकर पूरा करेंगे। घने बसे इलाकों में ऊंची इमारतों को गिराने के लिए सरकारी इजाज़त मिलना आसान देखिए नहीं होता। बिल्डिंग के आसपास की इमारतों को धमाके और मलबे से बचाना भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। मिसाल के तौर पर न्यूयॉर्क में एक सौ सत्तासी मीटर ऊंची सिंगर बिल्डिंग में सैंतालीस फ्लोर्स थे। धमाके में पूरी बिल्डिंग 10 मीटर की गोलाई में ध्वस्त की गई थी। और भारत में इससे पहले केरल के मराडू टावर्स को भी Implosion ब्लास्ट से ही ढहाया गया था। मराडू टावर और उसके सबसे नज़दीक की बिल्डिंग्स के बीच की दूरी सिर्फ 8 मीटर की थी, जबकि नोएडा के Twin Towers के करीब 9 मीटर पर दूसरी बिल्डिंग है। इसीलिए सावधानी जरूरी थी। Implosion technology का इस्तेमाल करके अभी तक सबसे ऊंची इमारत जे एल हडसन गिराई गई है। उनतीस मंजिला और कुल चार सौ उनचालीस फीट ऊंची ये इमारत अमेरिका के मिशिगन में थी। हालांकि ये प्रक्रिया सिर्फ एक बम धमाका करने जितनी आसान नहीं होती है। वैज्ञानिक आधार पर इसका पूरा स्ट्रैटेजिक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है। बिल्डिंग के किस हिस्से या फ्लोर में पहले धमाका किया जाना है, कितने सेकंड्स के बाद दूसरा धमाका होना है, ये सब पहले से तय होता है। जरा सी चूक, जरा सी चूक बड़ी दुर्घटना की वजह बन सकती है। मिसाल के तौर पर साल उन्नीस सौ सत्तानवे में ऑस्ट्रेलिया के रॉयल कैनबरा हॉस्पिटल को इसी तकनीक का इस्तेमाल करके ढाया गया था। धमाके के दौरान बिल्डिंग के उड़ने वाले हिस्सों की चपेट में आकर एक बच्ची की मौत हो गई थी, जबकि नौ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। इस सारी जानकारी एकत्रित कर लिखी थी आपके लिए हमारे साथी शिवेंद्र ने। कैमरा के पीछे हैं विजय। मैं हूं आस्था। अपना ख्याल रखिए और बने रहिए दी लल्लनटॉप के साथ। शुक्रिया।
मिटाने खबरों का गैप रोज रात आठ बजे आएगा Lallantop show live on app. Download करें लल्लनटॉप ऐप।